आप देख रहे हैं क्राइम टूडे न्यूस रशित खार नाज़र साहब आप एक सीनेर साहफी है और रिपोर्टिंग भी की है आपके इसाब से यह जो कल जो वाख्या हुआ है एक्जिबिशन ग्रॉण में जो आग लगी है घनिमत रही के बड़ा हासा होने से टल गया किशी की जान नहीं गहीं लेकिन यह जो भी सारा वाख्या हुआ इसके जिम्मेदार आप किसको खड़ा करते हैं कल शाम नुमाईश ग्रॉण पे जो हुलना का आग हादसा हुआ है उसके लिए पूरी तौर पे नुमाईश कमिटी जिम्मेदार है नुमाईश को इस खड़र कमिटी वाले पैसा आसिल करने का एक बहुत बढ़ा जरिया समझ गया है और उसको नुमाईश कमिटी को नुमाईश को एक तकबुराना अंदाज में किसी से कोई मशवरा लिये बगर चला रहा है जब कमिटी इस हादेशे की पूरी तोर पे जिम्मेदार है वो तो बहुत बढ़ा अल्लागा करम हुआ अगर थोड़ी सी भी भातर मच जाती तो साइक लो जाने चले जाती तो इस हादेशे के लिए जहां कमिटी मुकमिल तोर पे जिम्मेदार है उनको गरीब ताजरिन जो मुल्क के दिगर मुखामा से आकर यहां पे नुमाईश में दुगाना दगाते थे उनका करोणों का नुकसान हो गया उन नुकसानाट की मुकमिल अजाईगी करना चाहिए कमिटी को क्योंके कमिटी आप देखिए कमिटी की गहर जिम्मेदारा ना एक्दामाद देखिए आप इतना बड़ा इवेंट है वो वहां पे कोई फारी जंद नहीं मौजूद नहीं रहता था सतर असी साल पहले यहां के बादेशा ने खायम किया हैदराबाद को तरक्य देने के लिए अवाम की तफ्रीख के लिए जब आपादी कम थी सेर के खल्ब में यह मुकाम उन्होंने दिया लेकिन आज आपादी दस हुना बर चुकी है और कमिटी वाले नुमाईश को पैसे करोड़ रुपे हासिल करने का एक जरिया बना लिए कोई हिसाबात नहीं उसमें सैंक्लों दुखानां को दे दिया जा रहा है छोटी चोटी चोटी जखे जोसे दुखान को दे दी जा रही है फिर उपर से जहां दुखानां से करोड़ रुपे हासिल करते वे get collection के नाम पे करोड़ रुपे हासिल कर दे रहे आपके पास यह नुमाईश कमिटी की मुखामा है वहाँ पे क्या capacity है वह ग्राउण कितना बच्छा है दुखानां को जाने के बाद उसमें कितने लोग आकर तफ्री आसिल कर सकते हैं इनके पास कोई कोई चीज मुहियन कोई तैस जुदा नहीं है दुकानाग को देका क्रवलो रुपे आसिल कर लिए केट कलेक्शन के नाम पे जितने आ रहे बेवल पकड़ों के तरह केट कलेक्शन का टिकर दिये अंदर गुजरते चले जा रहे हद तो यह चुकी है कि नुमाईश मैदान में लोग उनको फिरने के लिए धक्या मारते पे फिर रहे हैं और उनको सास लेने के लिए भी तक्रीफ हो रहे है यह कमेटी है वो तो बहुत बड़ी बाच हुई कि कल भक्तर नहीं मची लोग समझदारी से समझदारी से आहस्ता से बाहर निकल गए अगर कोई अफ़ाँ बहल जाती और भक्तर मच जाती तो जहां पे कलों का मुसान वा स्वेंटर जाने भी चले जाती तो इस नुमाइश को जब यहां के बादेशाय ने खाम किया था तो उस नुमाइश में एक मौत का कुवा के नाम से एक इवेंट होता था जिसमें एक शक्स बहुत ही उचाई से आग लाकर उस कुवे में कुटा था तो मैं आज करूंगा कि यह सारी नुमाइश आज मौत का कुवा बन चुकी है अवाम के लिए यहां पर कोई इनके पास तर्टीब नहीं है कोई अवाम को कफरी पहुंचाने के लिए कोई प्लान नहीं है और अभी कमिटी एलान कर लिए है कि हम नुमाइश को फिर से शुरू करेंगे तो मैं इस हकूमत से उर्जोर अपिल करता हूँ कि वो कल के वाके को आप सिक्नल के तौर पर देख दीजिए जारो जाने जाने से बच गई इस उमाइश को फिर से शुरू करने की हरकी जजाद मत दीजिए और उमाइश कमिटी को जो इस हादेशे की जिम्मेदार है वो तमाम नुकसानागी गरीब ताजरों के नुकसानागी पूरी मुकमिल तौर पर अदाईए करे और जितने दुखानागी से आप अडवांस लिए माइशा असल करे उनको पूरा वापिस कर दीजिए और रुमाईश को हरकिस यहाँ पर शुरू करने की इजाद नहीं मिलने चाहिए खल्बे शायर में यह बहुत तंग हो चुकी है जिके टाफिक का मसला पैदा हो चुका है अगर हुकूमत हवाम की तफ्रीक लिए उतना ही अगर दिल्शस्पी रगती है यहाँ पर फंद्रागास को चंड़ा फंद्रागास चंपीजनल को चंड़ा यहाँ पर जो सो हर्ष्टिंग करने का जब शुवा की तुम नुमाईश को भी वहाँ खायन कर दिए जोग गुद्बूलने खिले को भी देखेंगे नुमाईश से भी मेजूस होंगे और इस कमिटी को सुबसे पहले बरखास कर दीजिए नई कमिटी को फार्म कीजिए यहाँ पर जिसमें शाहर के जिम्मेदारान हराकी ने असंबली और फॉर्ष्ट चनाज आफिसर्स होना चाहिए जिनको अवाम की जिसको जहानों की फिकर हो अलाकि ने पार्लिम्मेंट को होना चाहिए सरकारी ओदेदार फर्ष्ट चनाज होना चाहिए एक कमिटी को फार्म करते हुए नए मुखामात को पर जिसमेदार को खायम करे और मैं अवाम मुनाज से भी अपिल करता हूँ कि वो नुमाईश को अगर फिर से जारी करने की कोई कोशिश करना है अगर वो खांदारों के उन फैमिलियों के जिम्मेदारों से मैं अपिल करना हूँ तर्दमंदाना कि वो अपनी हवाम को अपनी जोसे फैमिली को नुमाईश को ना भीजें कल के आदिसे से आपको वोश में आ जाना चाहिए अगर वाकिया आप फैमिली के जिम्मदारे बड़े हैं तो आपके अपने नौने आलों का औरतों का जईफों की फिकर करते वे रुमाईश का तरफ हरकिस दुरूख न करें डिजाइनर सादी शिर्ट पैंट लॉंग फ्रॉस आप फिशकत सूट्स लेट की सहूलत के साथ फुली एसी मॉल मगदूम्स बिग मॉल अपुसित कमान मदीना बिल्दिंग चार मिनार रोड हैदराबाद